दोस्तो अगर आप लोग को फोटो और वीडियो बेज के पैसा कावने में इंट्रेस्ट है तो टीचिंग डॉक चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन के हिट करके सारे नोटिफिकेशन आउन कीजिए मेरे स्टॉक फोटोग्राफ़ी गाइड सबसे पहले इसे कर सकते हो तो यह एक्चुली बहुत इंपोर्टेंट है बहुत किसी के लिए कि मानलो आप शुरू-शुरू में कोई भी फोटो या डिजाइन अपलोड किये जो आपको अभी पसंद नहीं आया क्योंकि आप अभी बहुत सीख गये हो छे साल एक महिने के बाद आपको लग रहा है कि वो डिजाइन आपको इंप्रूफ करना है तो डेफिनेटली यह पॉसिबल है या फिर आपको लग रहा है कि आपका जो फोटो या डिजाइन था अच्छा से सेल नहीं हो रहा है क्योँकि उसका टाइटल या कीवर्ड खराब है तो नहीं केवल आप अपना फोटो का टाइटल, डेस्क्रिप्शन, कीवर्ट साब चेंज कर सकते हो तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आपको चेंज कर सकते हो मैं दिखाऊंगा अपने मोबाइल से करके और वो सेम उप्शन से आप अपना कंप्यूटर में भी जाके कर सकते हो दोस्तों आप लोगों को जो करना है वो है कि अपने फोन में या डेक्स्टॉप में गूगल क्रोम से शटर स्टॉक में जाना है आप अगर एप से जाएंगे तो ये बात होगी नहीं तो आपको जाना है submit.shutterstock.com जो Shutterstock का contributor website है वहाँ पर आपको जाना है ठीक है मोबाइल से एक मिरीट मैं मोबाइल को portrait mode से landscape mode में कर लेता हूँ तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरा unpaid earning है 431.07 मतलब आगला payment जो मुझे मिलेगा मुझको 431 रुपीज मिलेगी डॉलर तो आपको क्या करना है यहाँ पर पोर्टफोलियो में जाना है पोर्टफोलियो जो option है वहाँ पर आपको टच करना है वहाँ से आपको जाना है यह वाला catalog manager menu में ठीक है दोस्तों पोर्टफोलियो से catalog manager menu वहाँ पर आपको ऐसे सरे option आएंगे तो all images all photo illustration video जो भी है तो मैं आज के लिए all images कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखिए दोस्तों right side में आप अगर यह size को छोटा कर देंगे तो बहुत सारे image आपको ऐसे दिखाएगा तो यह से बहुत सारे images है मान लिजिए कि मुझे यह वाला images का यह वाला जो कोई भी एक image का कुछ change करना है या उसको delete करना है तो इसको single image को ऐसे select करेंगे और यह pen जो icon है इस पर हम लोग click मार देंगे इसको मानने के बाद ही आपको थोड़ा time लेगा image render होने में कभी कोई problem होता है यहां से तो मैं कोई दूसरा image कर लूँगा एक second यह वाला तो देखिए दोस्तों यह image खुल गया है render तो यहां से आप क्या कर पाएंगे देखिए यह वाला कर जो title है देखिए मैं title अभी change करने का option है scroll तो मैं यहां से इसको backspace मार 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 के देखिए इसका edit कर पा रहा हूँ इसका जो category है मुझको अगर लग रहा है कि यह गलत है तो समान लीजिए कि यह animal wildlife के जगा पर मैं इसका object बोलना चाहूंगा तो वो भी मैं कर सकता हूँ इसका जो keyword है नीचे देखिए बहुत सारा है इसको भी मैं click click करके delete कर सकता हूँ ठीक है एक एक करके keyword में delete कर सकता हूँ तो ऐसे कई भी अगर change आप कर पाएंगे करके आपको अगर वो save करना information तो आप यहां पर save पर click मारेंगे और वो आपको एक option देगा कि आपको save करना येस और नो ठीक है ना तो मुझे ऐसे change नहीं करना मैं बस आपको दिखाने के लिए कर रहा था या फिर आप ऐसे भी कर पाएंगे कि इसको अगर delete मारेंगे तो भी इसको option यहां पर आपको मिलेगा कि आप delete इसको करना चाहेंगे या नहीं तो बस दोस्तो यही था ऐसे ही आपको portfolio में जाके catalog manager में जाके एक photo choose करके pen icon पर hit करके आप उसका title, description, category, keyword बदल सकते है और उसको delete भी कर सकते है कभी-कभी क्या होता है आप अगर बहुत major change कर दिये तो photo फिर से review में जाएगा और आपका अगर photo एक accept हुआ है तो मतलब वो review होके अप्रूव हो ही जाता है तो बस good luck तो बस दोस्तों यही था इतनी आसानी से आप अपना photo का title, description, keyword चेंज कर सकते हो या अपना design को alter कर सकते है और delete भी कर सकते हो लेकिन एक बात मैं बोलना चाहूंगा यहाँ पे कि अगर आपका photo sale हुआ है एक sale, दो sale जो भी हुआ हो और आपको अगर लग रहा है कि change करने से मेरा वो photo बहुत जादा भीखेगा तो वो कभी मत कीजिएगा क्योंकि photo जब sale होता है तो उसका ranking बहुत जादा बढ़ जाता है और वही photo बार बार sale होने का chances रहता है तो ऐसे मेरे साथ बहुत हुआ है और दोस्तों के साथ भी बहुत हुआ है कि एक photo sale हो रहा था उसको उन्होंने delete करके similarly बहुत अच्छा photo लगा है और वो कभी sale हुआ ही नहीं तो ये बात ध्यान में रखिएगा तो अभी आज वक्त है code of the day के लिए आपको तो पता ही होगा आप मेरे चैनल को दागा देख रहा है बहुत दिन से तो एक code आपको लिखने पड़ेगा comment section में जिससे आप मुझको पता चलेगा कि आप ये वीडियो skip नहीं करके अब तक देख रहे हैं जबकि मैं आज nature आउट्डोर च्छत पर अपना वीडियो बना रहा हूं तो आप code of the day लिखिए नेचर तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही था वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो पसंद रहा होगा तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने आप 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 आप